नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनरल नॉलेज के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चंस हैं ये अच्छे और सिलेक्टेड लेवल के क्वेश्चंस हैं जो कि मैंने आपके लिए खास करके आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और आपकी जो अदर अर्धसैनिक बल होते हैं जैसे कि RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF और भी जो अर्धसैनिक बल हैं और जो फोर्सेस हैं उनके रिटन एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई है। तो दोस्तों ये वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपको ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे Youtube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे हम लेकर रहेंगे, यह नारा है। ऑप्शन हैं आपके, option A Bhagat Singh, option B Bankim Chandra Chatterjee, option C Dadabhai Naoroji and option D Lokmanya Tilak. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा option D Lokmanya Tilak. Question number two है आपका, भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए 1910 में, ऑप्शन बी 1915 में, ऑप्शन सी 1906 में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी 1906 में। जी हाँ दोस्तों, भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में की गई थी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए 13 अप्रैल 1919 को, ऑप्शन बी 13 मई 1919 को, ऑप्शन सी 16 अप्रैल 1919 को एंड ऑप्शन डी है आपका 15 जून 1916 को। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए 13 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और यह हत्याकांड कहाँ पर हुआ था दोस्तों? यह हत्याकांड हुआ था आपके पंजाब के अमृतसर जिले में। क्वेश्चन नंबर फोर है, रोलेट एक्ट विधेयक कब लागू हुआ? ऑप्शन है आपके 10 मार्च 1919 को, ऑप्शन बी 13 मई 1919 को, ऑप्शन डी 8 मार्च 1919 को और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी 8 मार्च 1919 के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number five, Hindustan Republic Association association का गठन कब कहाँ हुआ? सॉरी दोस्तों, एक बार मैं आपको प्रश्न फिर से पढ़ के सुना देता हूँ। प्रश्न है आपका, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन कहाँ हुआ? ऑप्शन है आपके कानपुर में, बैरकपुर में, अमृतसर में या फिर गोरखपुर में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कानपुर में। ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन अभी आपके और भी बचे हुए हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है इसको आप फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number six, question number six है, स्वराज्य दल के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है आपके Chittaranjan Das, option B Swami Vivekananda, option C Pandit Motilal Nehru and option D है आपका मदन मोहन मालवीय। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए चितरंजन दास। ठीक है, स्वराज्य दल के जो अध्यक्ष थे उनका नाम था दोस्तों चितरंजन दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, आज मेरे ऊपर बरसी एक लाठी की चोट अंग्रेजों के ताबूत की कील बनेगी, यह कथन किसका था? एक बार मैं आपको पढ़ के फिर से सुना देता हूं। ये कथन है दोस्तों, आज मेरे ऊपर बरसी एक लाठी की चोट अंग्रेजों के ताबूत की कील बनेगी, ये किसने कहा था? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन के ऑप्शन हैं आपके भगत सिंह ने, मोतीलाल नेहरू ने कहा था, वल्लभ भाई पटेल का कथन था ये, या फिर लाला लाजपत राय का। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी लाला लाजपत राय। जी हाँ दोस्तों, लाला लाजपत राय ने ही कहा था कि आज मेरे ऊपर बरसी एक लाठी की चोट अंग्रेजों के ताबूत की कील बनेगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठवां है हमारा, दांडी मार्च की यात्रा कितने किलोमीटर लंबी थी? ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि दांडी मार्च की यात्रा किसने की थी। तो दांडी मार्च की जो यात्रा की थी दोस्तों वो महात्मा गांधी ने की थी, और ये यात्रा कितने किलोमीटर लंबी थी? तो ऑप्शन है आपके 512 किमी, 602 किमी, 800 किमी या फिर 461 किमी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए 512 किलोमीटर। दांडी मार्च की जो यात्रा हुई थी दोस्तों वो 512 किलोमीटर लंबी थी। ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए जून 2017 में, मार्च 1915 में, नवंबर 1930 में और ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो जो पहला ऑप्शन है दोस्तों, मैं उनको गलत बोल दिया था, वह है जून 1917। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी नवंबर 1930 में। जी हाँ दोस्तों, प्रथम गोलमेज सम्मेलन नवंबर 2030 में हुआ था। तो लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, नेहरू जी को भारत रत्न कब मिला? नेहरू जी को भारत रत्न कब मिला था? ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन बी 1960 में, ऑप्शन सी 1955 में एंड ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौवन में। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी 1955 में। जी हाँ दोस्तों, जब नेहरू जी को ये भारत रत्न का पुरस्कार मिला था तो भारत के जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे वो खुद पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये दस क्वेश्चन हमारे समाप्त हुए, लेकिन उसके बाद में मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूँ जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना और हमारे चैनल ShivaOnlineClasses को ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों अभी हम बताते हैं आपके लिए जो एक महत्वपूर्ण बात है उसके बारे में। ठीक है, तो उसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ फर्स्ट पेज पे, जहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आपके लिए एक नोट तैयार करके रखा हुआ है ये। तो दोस्तों ये जो वीडियो थी जिसको आप देख रहे थे ये केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF और जो भी अदर डिफेंस की फोर्सेस हैं जैसे कि एसएसएफ, एनआईए, ठीक है, को ध्यान में रखते हुए बनाई गई थी। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको ये वीडियो एंड तक जरूर देखना चाहिए। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखा होगा और एग्जाम में निश्चित सफलता की प्राप्ति के लिए आप हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर डेली गवर्नमेंट जॉब अपडेट के साथ साथ आपके लिए जो इनकी रिटन एग्जाम्स के लिए आपका जो प्रिपरेशन होती है वो भी कराई जाती है। तो Youtube पे एकमात्र चैनल दोस्तों हमारा ऐसा है जिसपे आपके लिए नोटिफिकेशन के साथ साथ आपको उसकी तैयारी भी कराई जाती है और दोस्तों आपके लिए फ्री पीडीएफ फाइल भी दी जाती है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर जरूर करना। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।